Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा Chart Analysis चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो बात करेंगे nifty banknifty के साथ साथ जो बाजार में जो बड़ी गिरावट आई है तो ये क्या आगे जारी रहेगी इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे, और क्या हमें रिवर्सल अगर देखने को मिलता है तो किस तरीके से हम इस रिवर्सल पे ट्रेड प्लान कर सकते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। कौन सा कौन सा टाइम फ्रेम यूज करना है, चार्ट पे क्या क्या पैटर्न्स देखने हैं, ये सारी चीजें आज की वीडियो पे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा और अभी जो सेबी की तरफ से सर्कुलर आया है जिसके अकॉर्डिंगली अभी जो एफ एन ओ में जो भी चेंजेस हुए हैं उसके बारे में भी आज के वीडियो में डिस्कस करना चाहेंगे। तो आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं nifty banknifty के, फिर उसके बारे में, उसके बाद आगे हम जो अभी एफ एन ओ में जो न्यूज़ आई है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम bank nifty की बात कर लेते हैं। तो bank nifty में अगर आज के दिन अगर आप देखें तो bank nifty का आज जो बेसिकली अभी जो गिरावट देखने को मिली है वो एक हज़ार पॉइंट की गिरावट है, जो कि कम नहीं होती। और आपको पता है अभी जो वॉर की सिचुएशन चल रही है उसकी वजह से भी बाजार में गिरावट हुई है और गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली है। बट अगर आप देखें तो इस गैप डाउन ओपनिंग पे हमने कुछ ट्रेड्स प्लान करे थे और हमने उस ट्रेड्स पे हमने कुछ पोजीशंस भी बनवाई थी। अगर आप देखें तो एक स्ट्रेटजी जो मैं आज की वीडियो में डिस्कस करना चाहता हूं जो कि ट्रेंडिंग मार्केट में काफी कामयाब है, और आज भी इसी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंगली हमने फिर nifty और bank nifty की पुट बाय कराई थी जिसमें हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ। अगर आप देखें कभी भी बाजार में, अगर आपको मैं काम करता हूं बोर्ड पे लेके जाता हूं, बोर्ड पे समझाऊंगा, कभी भी आप देखते हैं कि भाई बाजार है और बाजार में गिरावट देखने को मिली, इस तरीके से मान लो गिरावट देखने को मिली और गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली, और गैप डाउन ओपनिंग में पहली कैंडल जो है वो कोई ना कोई पैटर्न बना रही है। जैसे मान लो इन्वर्टेड हैमर बना रही है, या फिर हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है यहाँ पे, या फिर मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है, या फिर कोई भी एंगल्फिंग या फिर कुछ भी बुलिश हरामी कोई भी कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है। हम एक मान लेते हैं कि हम एक कैंडल रख लेते हैं कि भाई आज के दिन हमें एक इन्वर्टेड हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न बना हुआ है। इसके बाद अगर मान लो नेक्स्ट कैंडल बुलिश बनती है और उसके बाद अगर बाइंग कंफर्मेशन होने के बावजूद बाजार नीचे आता है, चाहे बाइंग कंफर्मेशन आए चाहे ना आए, और फिर से ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न बना हुआ है जो कि फर्स्ट कैंडल है उसका लो ब्रेक होता है, तो वहां से एक सेल अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। मैं फिर से बताना चाहूंगा, कभी भी गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिले और उसके बाद कोई भी रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिले, morning star, hammer, inverted hammer, bullish harami, piercing pattern, कोई भी कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिलता है और वहां से बाजार ऊपर जाने की जगह वापस से नीचे इसका लो ब्रेक करता है, तो वहां पे एक सेल पोजीशन आप बना सकते हैं। इस बेस पे मैंने कई बार ट्रेड भी आपको बनवाए हैं, उनमें प्रॉफिट भी हुआ है। और इसी वजह से आज हमने क्या करा था, bank nifty की हमने एक पुट भी बाय कराई थी और उसके बाद दोस्तों उसमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट हमें देखने को मिला। तीन सौ तीस रुपए के प्रीमियम पे दिलवाई थी और वो फिर उसके बाद तो साढ़े पाँच सौ के आसपास भी चला गया था। तो मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ से ये जो फर्स्ट कैंडल है जो कि गैप डाउन के बाद खुलती है, उसका उस वहां से रिवर्सल की जगह वापस से बाजार अगर लो ब्रेक करता है तो एक सेल अपॉर्चुनिटी उस तरीके से आप फाइंड कर सकते हैं। ये तो दोस्तों पैटर्न की बात करी। अब यहाँ पे मैं डायरेक्टली जाऊंगा चार्ट पे और चार्ट पे आपको समझाना चाहूंगा। तो सबसे पहले हमें आज यही देखने को मिला था जब हमने चार्ट पे देखा कि भाई यहाँ पे एक इन्वर्टेड हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिला।
उसके बाद सेकंड कैंडल एक बुलिश कैंडल देखने को मिली और उसके बाद बाजार ऊपर जाने की जगह वापस से नीचे की तरफ आया और जैसे ही इसने क्या करा, इसका लो ब्रेक करा तो यहाँ पे हमने क्या करा, bank nifty की हमने एक पुट बाय करा दी और पुट बाय कराई तो उसके बाद क्या हुआ, बाजार वहां से लगातार गिरता चला गया और इक्यावन हज़ार छह सौ के आसपास बाजार गया। तो वहां से कुछ छह सौ पॉइंट की गिरावट देखने को मिली थी। तो हमने जो भी ट्रेड बनाया था तो उसमें हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला। सेम सिचुएशन दोस्तों आज हमें फिन nifty में भी देखने को मिली थी। तो फिन nifty का चार्ट मैं आपको थोड़ा सा बाद में दिखाऊंगा, चलो एक काम करता हूँ अभी दिखा देता हूँ। और फिन nifty का चार्ट अगर हम देखेंगे तो फिन nifty में भी सेम सिचुएशन देखने को मिली थी। फिन nifty के भी चार्ट पर अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट कैंडल क्या थी, inverted hammer, next candle bullish, और उसके बाद जैसे इसका लो ब्रेक हुआ तो वहां से सेल अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिली। और इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो दूसरी बार भी यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसी वजह से यहाँ पे सेल देखने को मिला। तो यहाँ पे दोस्तों nifty और फिन nifty में जो हमने पुट बाय कराई थी उसका कारण क्या था वो तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। अगर हम थोड़ा सा एनालिसिस करें और बाजार को थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे हम nifty का चार्ट देखते हैं और nifty का चार्ट हमने पंद्रह मिनट का लगाया है और पंद्रह मिनट के चार्ट की जगह मैं एक काम करता हूँ वन आवरली का चार्ट यहाँ पे लगा देता हूँ ताकि पुराना डेटा भी हमें यहाँ पे मिल जाए। और चार्ट को करता हूँ थोड़ा सा जूम। अगर आप यहाँ पे nifty का चार्ट देखें तो nifty के चार्ट पे जैसे कि हमने पहले ही बताया था कि भाई यहाँ पे एक राउंडिंग टॉप पैटर्न देखने को मिला है और राउंडिंग टॉप पैटर्न जब भी देखने को मिलता है गिरावट हमें उसके बाद देखने को मिलती है और उसके अकॉर्डिंगली nifty गिरा भी है। बट अगर यहां से अगर हम देखें तो nifty जो है अपने सपोर्ट पे चल रहा है, बिल्कुल क्रूशियल सपोर्ट है दोस्तों यहाँ पे nifty का, और nifty यहां से हो सकता है कि बाउंस बैक आपको दे दे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये एक क्रूशियल सपोर्ट है nifty का। यहीं से nifty चलना स्टार्ट हुआ था कंसोलिडेशन के बाद। कंसोलिडेशन के बाद एक लो बना था, यहां से nifty चलना स्टार्ट हुआ और यहीं पे आके एक बार nifty रुक चुका है। तो मेरे हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी बावन हज़ार दो सौ छियासठ रुपए का रेट चल रहा है nifty में। अगर यहां से अगर आपको कल पच्चीस हजार, बावन हजार नहीं पच्चीस हजार दो सौ छियासठ का रेट है, अगर पच्चीस हजार तीन सौ के ऊपर nifty चलना स्टार्ट हो जाता है तो यहां से एक लॉन्ग पोजीशन आपको nifty में बनानी चाहिए, या फिर आप बना सकते हैं, या फिर बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं, या फिर आप पेपर ट्रेडिंग करके एक बार देख सकते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आप मैं nifty का चार्ट देखूं और आवरली का चार्ट देखूं तो ये क्रूशियल सपोर्ट है और सपोर्ट पे मुझे लग रहा है कि यहां से बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। और अगर बाउंस बैक देखने को मिल सकता है तो तीन सौ के ऊपर अगर बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड करते हैं तो वहां से मुझे पाँच सौ साढ़े पाँच सौ के जो टारगेट है nifty में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि मैं nifty में बुलिश हूँ कि बाजार तेज ही रहेगा, ऐसा नहीं है, बट दोस्तों कहना चाहूँगा न्यूज़ का इंपैक्ट होता है वो फिर टेम्परेरी होता है, परमानेंट नहीं होता। तो टेम्परेरी इंपैक्ट जो होते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस फाइंड करके पैटर्न के अकॉर्डिंगली वहां से ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर मैं पंद्रह मिनट का चार्ट देखूं तो पंद्रह मिनट के चार्ट पे भी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लास्ट में बाजार जो था वो पूरी तरीके से कंसोलिडेट हो गया था और यहाँ पे एक बॉक्स पैटर्न भी देखने को मिला था। तो इसी वजह से मुझे लग रहा है कि पच्चीस हज़ार तीन सौ के ऊपर अगर बाजार निकलता है तो वहां से बाय अपॉर्चुनिटी आप फाइंड कर सकते हैं। और साथ साथ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्रॉस ओवर भी देखने को मिला है। बट फिर भी कहना चाहूंगा कि हमने अभी तो हमारी कोई भी पोजीशन रोल ओवर हमने नहीं कराई है, माफ़ कीजिएगा कैरी ओवर नहीं कराई है या फिर इसे होल्ड ही नहीं कराई है। रीज़न उसका क्या है कि अभी बाजार जो है, बाजार इस तरीके से कि न्यूज़ का इंपैक्ट बाजार में ज़्यादा है तो बड़े गैप अप गैप डाउन बाजार में देखने को मिल सकते हैं। तो इस वजह से थोड़ा सा सोच समझ के ही अपने ट्रेड प्लान करिएगा। अगर पच्चीस तीन सौ के ऊपर जाता है तो ही बाय पोजीशन बनाइएगा। सपोर्ट में nifty खड़ा है मैं मानता हूँ, बट फिर भी लेवल बहुत जरूरी है और लेवल के अकॉर्डिंगली काम करेंगे तो मेरे हिसाब से पैसा आपका बन सकता है। दूसरी चीज़ अगर हम bank nifty देखें तो bank nifty का प्राइस जो चल रहा है अभी वो है fifty one thousand eight sixty का और सिक्स हंड्रेड के आसपास एक बार bank nifty गया था। मैं इसका वन आवरली का चार्ट आपको दिखा देता हूँ और वन आवरली के चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लास्ट में एक पैटर्न फाइंड हुआ है जिसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न। इसके अकॉर्डिंगली अगर कल के दिन बाजार इक्यावन हज़ार नौ सौ के ऊपर चलना स्टार्ट हो जाता है, मैं फिर से कहना चाहूँगा अभी आप गैप अप गैप डाउन के बारे में नहीं बता सकते कि भाई कल गैप अप खुले गैप डाउन खुले, ये नहीं बता सकते। अगर कल बाजार इक्यावन नौ सौ के ऊपर जाता है, बाजार यहीं खुलता है, तो यहाँ से कुछ रिवर्सल आपको देखने को मिल सकता है और वहाँ से जो bank nifty है बावन हज़ार पाँच सौ की रेंज दिखा सकता है। क्योंकि ये जो पैटर्न है ये बहुत ही क्रूशियल पैटर्न है। ये छोटा सा जो डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न है ये बड़े बड़े ट्रेंड को, बड़े बड़े डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करने की क्षमता रखता है। तो इस वजह से मुझे लग रहा है कि कल अगर बावन नौ सौ के ऊपर, इक्यावन नौ सौ के ऊपर अगर जाता है bank nifty तो वहां से बाय अपॉर्चुनिटी आप फाइंड कर सकते हैं। दूसरा मैं इसका पंद्रह मिनट का चार्ट लगाऊं और लास्ट की कैंडल्स अगर आप देखेंगे तो लास्ट की कैंडल्स भी यहाँ पे पैटर्न फॉर्म हुआ था जिसको बोलते हैं इन्वर्टेड हैमर। यहाँ लिख देता हूँ इन्वर्टेड हैमर। इन्वर्टेड हैमर जब भी बाजार में देखने को मिलता है तो यहाँ से मैं इसको शॉर्ट में आई भी लिख देता हूँ, ठीक है, इन्वर्टेड हैमर। और जब भी ये देखने को मिलता है और उसके बाद नेक्स्ट कैंडल बुलिश होती है, उसका हाई ब्रेक होता है, तो वहां से बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। हालांकि ये जो पैटर्न फॉर्म हुआ था लास्ट के पंद्रह मिनट में हुआ था, तो मेरे को लगता नहीं था कि भाई कल के लिए कैरी पोजीशन बनानी चाहिए। अभी आपको बताना चाहूंगा अभी कोई भी पोजीशन होल्ड मत करिएगा क्योंकि बाजार में न्यूज़ का इंपैक्ट है और ऐसा ना हो कि अगर आप कोई पोजीशन होल्ड करते हैं और बाजार आपके अगेंस्ट में ओपन हो जाता है तो वहां से आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। अब ये होगी nifty bank nifty की बात, मैंने लेवल्स आपको बता दिए। इक्यावन हज़ार नौ सौ का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर जाता है तो bank nifty बुलिश हो सकता है। इसी तरीके से तीन सौ के ऊपर जाता है तो वहां से nifty में तेजी देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पे दोस्तों बोलना चाहूँगा कि अभी अभी जो सेबी का सर्कुलर आया है और काफ़ी लोग कह रहे हैं भाई रिटेल ट्रेडर बर्बाद हो जाएंगे, अब रिटेल ट्रेडर क्या करेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला। मैं आपको बता देता हूँ जो भी ये सर्कुलर आया है मेरे ख्याल से अच्छा ही है। उसका रीज़न क्या है मैं बताता हूँ। पहले क्या होता था, पहले मंथली एक्सपायरी होती थी, वीकली एक्सपायरी नहीं होती थी। तो वीकली एक्सपायरी जब आनी स्टार्ट हुई ना, जब लोगों ने वीकली एक्सपायरी पे काम करना स्टार्ट किया तो लोगों को स्टॉक मार्केट एक जुए की तरह लगने लगा। वो सोचते थे भाई कल को कोई भी एक्सपायरी होगी उस पर हम ट्रेड कर लेंगे। अब मान लो मेरे पास दस हज़ार है तो मैं डेली ये सोचता था कि यार दस के बीस हो जाए, तीस हो जाए, चालीस हो जाए, मेरे को कोई ऐसा सस्ता प्रीमियम मिल जाए जो मैं दस रुपये, पाँच रुपये, बीस रुपये पे ले लूँ और वो सौ रुपये, अस्सी रुपये हो जाए। तो भाई ऐसा पॉसिबल नहीं होता। कभी कभार हो भी जाएगा बट वो हमेशा नहीं होता। तो कहते हैं ना भाई जुए में एक बार जीतता है बंदा और हारता ज़्यादातर है। तो यही सिचुएशन लोगों की हो गई थी। वो कम पैसा लेके आते थे और वो जीरो टू हीरो ट्रेड बनाते थे, जिससे जो हमारे रिटेल भाई हैं उनको काफ़ी नुकसान हो रहा था। आप ऐसे काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो सोचते होंगे कि नहीं यार मेरे को तो जीरो टू हीरो ट्रेड ही बनाने में मज़ा आता था, बट कब आप खुद से पूछो कि आप प्रॉफिट में और नुकसान में और कितनी बार आपको जीरो टू हीरो ट्रेड में नुकसान हुआ है।
तो यहाँ पे कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप सिस्टमेटिक ट्रेड करना चाहते हो तो मंथली एक्सपायरी पे काम करो, सबसे बेटर है। ये अच्छा हुआ, ये ऐसा हुआ है। हालांकि एक एक्सपायरी रहेगी वीकली और बाकी सब मंथली एक्सपायरी में कन्वर्ट हो गए। इंडेक्स की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, और मंथली एक्सपायरी पे काम करोगे तो क्या होगा, थोड़ा सा मार्जिन आपको ज़्यादा पे करना पड़ेगा। हाँ, लॉट साइज बढ़ जाएंगे, मान लो कि पच्चीस का है तो पचास का हो जाएगा, कोई बात नहीं दोस्तों, ऐसा चलता है। मान लो आप दस हज़ार से काम कर रहे हैं तो यहाँ पच्चीस हज़ार तीस हज़ार से काम करना पड़ेगा, तो अच्छी बात है। आप फालतू में क्वांटिटी ना बढ़ा के आप प्रॉपर एक ट्रेड लेंगे, वो आपके रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से बिल्कुल सही बैठेगा। अब मान के चलो भाई आपको, आपने nifty बाय करनी है, आपके पास पड़े पचास हज़ार और nifty आप ले सकते थे भाई दस हज़ार रुपये में, तो आप क्या करेंगे भाई, पाँच लॉट ले लेंगे, ठीक है, पाँच लॉट ले, पचास हज़ार पड़े आपके पास और आपने पाँच लॉट ले लिए या तीन लॉट ले लिए। जैसे जैसे nifty नीचे आता रहा वैसे वैसे आप एवरेज करते रहे। तो और हुआ क्या कि भाई आज एक्सपायरी थी, तो आज अगर बाजार नहीं बढ़ा, आपके फेवर में नहीं गया, तो वहाँ से वो वैल्यू जो है वो जीरो हो जाएगी। तो पचास पचास हज़ार का नुकसान ना आप एक एक दिन में कर देते थे। अब क्या होगा कि पचास हज़ार में या तीस हज़ार में, पच्चीस हज़ार में, जो भी अमाउंट है उसमें आप एक ही लॉट ले सकते हो। तो उससे क्या होगा कि एक तो फालतू में एवरेजिंग नहीं करोगे, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करोगे। इसके साथ साथ आपके पास टाइम होगा। टाइम मतलब ये होता है कि अगर आपने कोई ट्रेड बनाया है, अगर आपका एसएल नहीं कटा है, मान लो आपने स्पॉट मार्केट के हिसाब से कोई ट्रेड बनाया तो 200 पॉइंट का एसएल है मान लो bank nifty में, और 200 पॉइंट गए नहीं है, तो एटलीस्ट आपके पास टाइम है। बट वो वीकली एक्सपायरी में क्या था कि थीटा बहुत तेजी से गलता था, तो वहाँ पे अगर बाजार आपके फेवर में नहीं है, कंसोलिडेट हो गया, तो वहाँ पे आपके लॉसेस के चांसेस या आपकी हार के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते थे। तो ये चीज़ें ना अभी आपको समझ में नहीं आ रही, बट कोई बात नहीं, जैसे जैसे आप बीस नवंबर के बाद जब आपको मार्जिन थोड़े से बढ़ेंगे, थोड़ा लॉट साइज बढ़ेगा, और इसके साथ साथ आपको जब ट्रे आप कम क्वांटिटी में काम करेंगे ना तो आपकी परफेक्शन ज़्यादा होगी, आपके लॉसेस कम होंगे। और दोस्तों ये देखिएगा कि आप रिटर्न में कैलकुलेट करके देखिएगा कि आपका रिटर्न काफ़ी अच्छा होगा। अब यहाँ पे बात क्या हो रही है ना, यहाँ पे बात होती है कि बीस के चालीस कर लिए, चालीस के लाख कर लिए, इस तरीके की बात हो रही है, दो के चार कर लिए, इस तरीके की बात हो रही है। उसके बाद आप रिटर्न में कैलकुलेट करेंगे कि भाई मैंने लाख रुपये लगाए थे, लाख रुपये मेरे को दस हज़ार रुपये आ गए, तो मेरा दस परसेंट का रिटर्न बन गया, इस तरीके की बात होगी। आप दस के सौ नहीं बनाओगे, आप सौ के दस बनाओगे ना, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो रूल आया है ये बहुत अच्छा रूल है। बाकी जो एफ एन ओ के प्लेयर्स हैं, जो रिटेल ट्रेडर हैं, उनको ये रूल ज़्यादा इंपैक्ट करेगा। इसके बाद जो और रूल्स आए हैं मुझे लगता नहीं है कि आपको उससे इतना ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। बट यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा ये एक अच्छा रूल है। यहाँ पे जो लोग वीडियो बना रहे हैं कि भाई रिटेल ट्रेडर बर्बाद हो जाएंगे, मार्जिन कहाँ से लाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला यार। अगर आप बीस तीस हज़ार से काम कर रहे हो तो दस बीस हज़ार रुपये और ला के अच्छी तरीके से कर लो काम, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। इस महीने नहीं करना तो अगले महीने कर लो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो आप रिस्क मैनेजमेंट को ढंग से फॉलो करोगे तो मेरे हिसाब से जीत आपकी होगी। और एक अच्छा डिसीजन है सेबी की तरफ से, मेरे को ये डिसीजन जो है मैं उसकी तारीफ करना चाहूँगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं भाई आगे की। तो यहाँ पे nifty banknifty के लेवल्स मैंने दे दिए हैं। अब जल्दी से आते हैं फिर nifty के चार्ट पे। और फिर nifty में भी दोस्तों इसी तरीके से हमने यहाँ पे पुट बाय कराई थी, उसमें भी हमारा टारगेट है। बट अगर आप फिर nifty का चार्ट देखते हैं पंद्रह मिनट का, तो पंद्रह मिनट के चार्ट पर यहाँ पे लास्ट में इन्वर्टेड हैमर पैटर्न देखने को मिला है। और इन्वर्टेड हैमर पैटर्न के अकॉर्डिंगली यहाँ से बाइंग एटलीस्ट फिन nifty में तो दिखाई दे रही है।
और मुझे लग रहा है फिन nifty जो है वो चौबीस हज़ार के आसपास जा सकता है। बट कल का बाजार देखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई कल बाजार की ओपनिंग कहाँ पे होती है। अगर कल बाजार यहीं पे ओपन होता है तो मैं फिन nifty में अपनी बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड करूंगा और इन्वर्टेड हैमर के लो का एसएल मैं यहाँ पे क्या करूंगा, मेंटेन करके चलूंगा। और आप भी अपने चार्ट पे पंद्रह मिनट के चार्ट पे चेकआउट कर सकते हैं कि भाई यहाँ पे फिन nifty का जो लो का एसएल है वो क्या बनता है। अब यहाँ से दोस्तों हमने nifty banknifty के बारे में बात कर ली। अब यहाँ से हम बात कर लेते हैं एक और स्टॉक की जो कि आज बहुत अच्छा परफॉर्म करा है इसने, और आईटीसी हमने दोस्तों स्पेशली बाय भी कराया था। तो आईटीसी में एक बहुत ही बढ़िया पैटर्न देखने को मिला था। आईटीसी की हमने कॉल भी बाय कराई थी और कैश में भी आईटीसी बाय कराया था, क्योंकि यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ था जिसको बोलते हैं बुलिश हरामी कैंडलस्टिक पैटर्न। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ से देखेंगे तो हमने 511 बाय कराया था और स्टॉक जो है वो 515 तक चला गया था। तो पूरा टारगेट अचीव हुआ था और हमने इसकी कॉल भी बाय कराई थी और कॉल भी चली, यानी कि बाजार गिर रहा था, nifty banknifty सब गिर रहा था, पूरा बाजार गिर रहा था और आईटीसी ने परफॉर्मेंस दी। तो इसलिए कहता हूं दोस्तों हमारा जो कैंडलस्टिक पैटर्न है बहुत अच्छी तरीके से काम करता है और इसके अकॉर्डिंगली अगर आप चलते हैं या फिर आप पेपर ट्रेडिंग करके भी स्टार्ट करते हैं तो आपको इससे अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। और अगर आपको कैंडलस्टिक पैटर्न सीखना है तो हमारे कोर्स है Technicalanalysis का, जिसमें candlestick chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का combination, demand supply, psychology, price action सब कुछ सिखाया जाता है। उसका ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन पे, ऐप के थ्रू हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, स्क्रीन पे नंबर होगा उसके थ्रू भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे, यहाँ पे मैं अपने आपको लेके जाऊंगा अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पे। तो अगर आपने हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं कराया है तो फटाफट से दोस्तों इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे भी जब भी कोई पैटर्न बनता है उसकी फोटो क्लिक करके भेज देते हैं। जैसे आईटीसी का पैटर्न हमने भेजा था तो मैंने हिंट दे दिया था यहाँ पे कि भाई ITC seems bullish, ITC bullish लगता है, बारह बज के अठारह मिनट पे दिया था और पाँच सौ ग्यारह रुपये साठ पैसे का रेट था। उसके बाद पाँच सौ पंद्रह के आसपास गया। इसके साथ साथ जो भी पैटर्न्स बनते हैं, जैसे फिन nifty में बना, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो bank nifty में कोई भी पैटर्न उसकी फोटो क्लिक करके भेज देते हैं, जिसको एनालिसिस करके आप यहाँ पे अपना ट्रेड प्लान भी कर सकते हैं। और लर्निंग के पर्पज से को जो हमारा ग्रुप है काफ़ी बेटर ग्रुप है, इसको आप एक बार ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके साथ साथ कहना चाहूँगा दोस्तों हमारी एक सीरीज चल रही है। सीरीज में हमने क्या कर रहे हैं आपको पता ही है, काफ़ी लोग हमसे जुड़े हुए हैं। एक पचास हज़ार की सीरीज है जिसमें आप पचास हज़ार का फंड लेके ट्रेड करेंगे, जो जो मैं कॉल्स दूंगा उसमें आप काम करेंगे। अभी आपको देखा कि पहला दिन ज़्यादा हमारा अच्छा नहीं गया, आज गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली तो हमने bank nifty की कॉल बाय कराई थी, उसमें नुकसान हुआ। बट इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो हमने आज फिन nifty की पुट बाय कराई, bank nifty की पुट बाय कराई, उससे आपका लॉस रिकवर हुआ होगा। साथ साथ मारुति में आज हमारा एसएल कटा था तो आईटीसी में हमारा टारगेट आया। तो दोस्तों कहना चाहूँगा कि एक दिन खराब एक दिन सही, इस तरीके से चलता रहता है। बट अगर आप हमारे साथ पंद्रह दिन तक जुड़ते हैं, पंद्रह दिन अगर आप हमारे साथ काम करते हैं और डेली हमारे बताए हुए हमारे हर ट्रेड पे एक एक लॉट में काम करते हैं, तो पंद्रह दिन तक देखिएगा दोस्तों आपका रिजल्ट क्या होता है। और अगर आपको उसमें लॉस होता है, अगर आपने पैसा नहीं भी कमाया, तो हम आपकी जो फीस है, आपको पता है कि मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर हूँ, मैं कॉल टिप्स भी प्रोवाइड करता हूँ, तो यहाँ पर मैं आपको एक चैलेंज देता हूँ कि आप हमारे हमारे साथ जुड़िए, पंद्रह दिन तक जुड़िए हमारे साथ। और पंद्रह दिन अगर आप हमारे साथ काम करते हो और आपको लॉस हुआ या, या प्रॉफिट नहीं हुआ अगर आपको, तो आप हमसे अपनी फीस भी रिफंड ले सकते हैं। बट इसमें कुछ टर्म एंड कंडीशन है, वो हमारे पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और वो आप जब चेकआउट कर लेंगे और उसके रूल्स के अकॉर्डिंगली अगर आप ट्रेड करते हैं तो फिर आप अपनी जो अपना जो रिजल्ट है वो खुद ही देख सकते हैं कि आपका रिजल्ट कितना पॉजिटिव रहता है। तो यहाँ पे कहना चाहूँगा दोस्तों, जो हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हमारे बूट कैंप का वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें कॉल टिप्स हमारी तरफ से प्रोवाइड की जाते हैं कमोडिटी मार्केट में, इक्विटी मार्केट में, इसके साथ साथ कैश मार्केट में, इसके अलावा एफ एन ओ में, इंडेक्स में कॉल्स हमारी तरफ से दी जाती है। साथ साथ दोस्तों कहना चाहूँगा कि अभी फ़िलहाल यहाँ पे जो बाज़ार जो है, अभी बाज़ार में पिक्चर जो है बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, तो 15 मिनट का चार्ट अगर आप यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और जब भी चार्ट में कोई पैटर्न बनेगा तो उसकी फ़ोटो क्लिक करके हम अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पे भेज देंगे, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। तो आज की वीडियो में जो एनालिसिस थी वो हमने कर दी nifty banknifty की। साथ साथ अगर कुछ भी लगता है मुझे तो वो भी मैं आगे मेंशन करता रहूँगा अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर। तो आशा करूँगा आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।